वैसे तो जन्म कुंडली के लग्न में शुक्र को कारक माना गया है। जन्म कुंडली के बारहवें भाव में शुक्र अति विशिष्ट कारक हो जाते हैं, तो वहीं कुंडली के चतुर्थ भाव में दिग्बली हो जाते हैं। लेकिन आज जो सूत्र बताने जा रहा हूं उसे जरा नोट करिए कि जन्म कुंडली के तीसरे, छठवें, दसवें और ग्यारहवें, नोट करिए, तीसरे, छठवें, दसवें और ग्यारहवें, इनमें मैंने इनका एक विशिष्ट भाव, विशिष्ट कारक के रूप में देखा जाए तो षष्ठम में भी एक कारकत्व ही ग्रहण करते हैं क्योंकि बारहवें के सम्मुख होता है। लेकिन जो इनके मुख्य विशिष्ट भाव है उनमें से किसी का जिक्र नहीं किया। तीसरे, छठवें, दसवें और ग्यारहवें, इन चारों में से किसी भी भाव में अगर शुक्र बैठे हो जन्म कुंडली में तो जातक का भाग्य बाईसवें वर्ष के बाद, नोट करिए, शुक्र बाईसवें वर्ष में कोई भाग्योदय नहीं देते, लेकिन अगर आपकी कुंडली में है तो इसे आप आजमा करके देख सकते हैं कि शुक्र बाईसवें वर्ष के बाद अगर इन भावों में से कहीं भी बैठे हो, तीसरे, छठवें, दसवें और ग्यारहवें, तो बाईसवें वर्ष के बाद जातक का भाग्योदय जातक का साथ देने लगता है। और ऐसे जातक का भाग्योदय तो चाहे जब भी हो, बाईसवें वर्ष के बाद ही उसको भाग्य का साथ मिलता है और जो भी वो कार्य करना चाहे बाईसवें वर्ष के बाद उसे धीरे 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 सफलता मिलती चली जाती है और वो सब कुछ हासिल कर लेता है। निसंदेह ऐसे जातक के भाग्येश कोई और ग्रह हो और भाग्योदय जब वो कराएं तो उसके बाद उसका भाग्य और मजबूत हो जाता है, लेकिन उस जातक को सब कुछ बाईसवें वर्ष के बाद पूर्णतः मिलने लगता है।